हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-01 प्राचीन और मध्ययुगीन समाज के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में आज हम यूनिट थर्ड के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर में हम जानेंगे कि यूनिट थर्ड के अंदर में कितने लेसन्स हैं, कौन-कौन से टॉपिक्स हैं, किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं, Exam में क्वेश्चन पूछे जाने का पैटर्न क्या है, उन क्वेश्चंस का आंसर हम कैसे लिख सकते हैं, इनके बारे में हम एक शॉर्ट वीडियो की मदद से जानेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और आप सभी स्टूडेंट के लिए एक सजेशन भी रहेगा, जिनका भी कल Exam है MA History MHI-01 का, तो The e nub पर दो वीडियो डली हुई है जो MHI-01 के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक हैगा लास्ट फाइव ईयर का क्वेश्चन पेपर का, उससे आपका 95% जो syllabus है ऑलमोस्ट कवर हो जाएगा। और दूसरा वीडियो हैगा आपका all important topics of your book. दस साल के क्वेश्चन पेपर में से आपके बुक में से रिसर्च करके सारे टॉपिक्स निकाले गए हैं जो भी इंपॉर्टेंट है, और उसके बेसिस पे भी आपका Exam अच्छा जा सकता है। तो उन दोनों वीडियो को जरूर देखें, ठीक है। प्लेलिस्ट में आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहाँ से आप जाके डायरेक्टली देख सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। दोस्तों, सबसे पहले इस यूनिट की बात करूँ तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि मानव, आरंभिक मानव आया, ठीक है, उसने फिर अपना जीवन काल शुरू किया, किस तरह से उसने खेती बाड़ी करी, आगे बढ़ा, कृषि की ओर संक्रमण हुआ। उसके बाद वो क्या करता है, संस्थागत संरचनाओं का विकास करता है, धीरे धीरे अलग अलग तरह की सोसाइटी, संस्थागत संरचनाएं, ऑर्गेनाइजेशंस का निर्माण करता है, जिसके अंदर में सबसे पहला हमारा चैप्टर आता है राज्य और साम्राज्यों का निर्माण। अब देखो, पहले जब मानव आया था तो उसके पास कोई टेरिटरी नहीं थी, कोई सीमा नहीं थी कि भैया ये मेरा क्षेत्र है, वो मेरा क्षेत्र है। पर धीरे धीरे जैसे जैसे वो विकास करने लगा तो उसने अपनी सीमा बांधने लगा कि ये वाला एरिया मेरा है और ये वाला एरिया आपका है। तो उस तरीके से क्या होता है, राज्य और साम्राज्य का निर्माण होता है, ठीक है। तो इस वाले टॉपिक के अंदर में, इस चैप्टर के अंदर में टोटल तीन टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। तो पहला टॉपिक आता है बेबीलोनिया साम्राज्य का विकास। बेबीलोनिया का विकास किस प्रकार से हुआ, ये क्वेश्चन अक्सर आपके Exam में पूछा जाता है, तो यहाँ पे एक टॉपिक इंपॉर्टेंट रहेगा। बेबीलोनिया का अगर आप विकास की बात करो तो मेसोपोटामिया बेबीलोनिया के तौर पर जाना गया आगे चलकर, ठीक है, जिसका जो विकास है सुमू के द्वारा किया गया, मतलब स्थापना सुमू के द्वारा किया गया। बेबीलोनिया के विकास में सबसे बड़ा योगदान सुमू का माना जाता है। तो किस तरह से बेबीलोनिया का विकास हुआ, ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पे रहता है। दूसरा, इस चैप्टर के अंदर मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करूँ तो असीरियाई साम्राज्य का उदय किस प्रकार से हुआ, ठीक है, असीरियाई साम्राज्य का उदय किस प्रकार से चल रहा था, वो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका रहता है। तीसरा, अगर आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करोगे तो यहाँ पे आता है आरंभिक साम्राज्यों की विशेषताएं। जो स्टार्टिंग में साम्राज्य उदय हुए, ठीक है, चाहे बेबीलोनिया हो चाहे असीरियाई साम्राज्य हो, उनका विशेषता किस प्रकार के था, क्या खासियत थी उसके अंदर में, वो यहाँ पे एक पूछा जाता है। तो तीनों टॉपिक इंपॉर्टेंट है। अगर आप पहला और दूसरा टॉपिक कर लेते हो तो तीसरा आपका अपने आप ही हो जाता है, क्योंकि पहले टॉपिक में आपने पढ़ने पढ़ लिया बेबीलोनिया का विकास किस प्रकार से हुआ, उसकी विशेषता अपने आप पता चल जाएगी आपको।
दूसरा टॉपिक आ जाता है आपका असीरियाई साम्राज्य का। अगर आपको असीरियाई साम्राज्य समझ में आ रहा है तो वहाँ पे ये तीसरा वाला टॉपिक अपने आप ही क्लियर हो जाता है। तो दोनों वाले टॉपिक को पढ़ो, तीसरा वाला क्लियर है आपका। अगला चैप्टर हमारा आता है फ्रांसीसी साम्राज्य के बारे में, फा, फारसी साम्राज्य, सॉरी फ्रांसीसी नहीं, फारसी साम्राज्य के बारे में। फारसी साम्राज्य अकीदियाई जो थे पहले, ठीक है, आमेकी दियाई करके जो पूरा बनता है साम्राज्य उनको कहा जाता है, ठीक है, अ कामेदियाई करके जो पूरा साम्राज्य था उनको हम फारसी साम्राज्य के तौर पे जानते हैं, ठीक है। इसके अंदर में कौन कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट बनता है, तो सबसे पहला टॉपिक तो यही बनता है कि फारसी साम्राज्य है क्या, ठीक है। इसका इसके अंदर में कई सारे सेगमेंट आते हैं, जैसे इसका उदय किस प्रकार से हुआ, ठीक है, इसका विस्तार किस प्रकार से हुआ, ठीक है, फिर उसका पतन किस प्रकार से हुआ, ये तीन टॉपिक रहते हैं। तो आपको अगर फारसी साम्राज्य पढ़ रहे हो ना तो इन तीनों टॉपिक को आपको फोकस करना पड़ेगा कि उदय किस प्रकार से हुआ, विस्तार किस प्रकार से हुआ, पतन किस प्रकार से हुआ, तीनों चीज चीज़ों को फोकस करके आपको फारसी साम्राज्य पढ़ना पड़ेगा। फारसी साम्राज्य के अंदर में सबसे एक इंपॉर्टेंट चीज़ आता है साइरस, ठीक है, जो इसका योगदान सबसे ज़्यादा माना जाता है फारसी साम्राज्य के अंदर में, ठीक है, साइरस के बारे में कि साइरस का योगदान क्या था, ठीक है, साइरस का परिचय क्या था, वो उसको लेकर यहाँ पे एक क्वेश्चन बन जाता है फारसी साम्राज्य के अंदर में, तो इसको भी आपको पढ़ना पड़ेगा जो इंपॉर्टेंट है आपके लिए। यहाँ पे फिर हम चैप्टर नंबर ट्वेल्व की बात करें प्राचीन यूनान, ठीक है, प्राचीन यूनान की हम बात करते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले तो आता है आपका आरंभिक यूनानी सभ्यता। आरंभिक यूनानी सभ्यता किस प्रकार की थी, कौन कौन सी सभ्यता थी आरंभ में यूनान के अंदर में, वो बताना होता है। और यहाँ पे जो एक सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है यूनान की दास प्रथा। दास वाला जितने भी क्वेश्चन है ना दोस्तों, यूनान का हो चाहे रोमन का हो, दोनों चैप्टर के अंदर में दास वाला क्वेश्चन आता है, तो दोनों को आपको ध्यान से पढ़ना होगा। ये मान के चलो आप लास्ट फाइव ईयर्स में तीन बार क्वेश्चन रिपीट हुआ है दास वाला, ठीक है, तो इस बार भी हो सकता है, तो एक बार अच्छे से दास वाला को जरूर पढ़ना। तो यहाँ पे यूनान साम्राज्य सबसे पहले यूनान वाले प्राचीन यूनान के अंदर में आता है यूनानी सभ्यता, आरंभिक यूनानी सभ्यता किस प्रकार का था, यूनान में दास प्रथा किस प्रकार के था, और संप्रभात वर्ग जो एलिट वर्ग था, ठीक है, जो संप्रभात वर्ग का उदय हुआ और उनके किसानों के साथ किस तरह से संघर्ष हुआ, ठीक है, किसान के साथ, इसको लेकर यहाँ पे क्वेश्चन बन जाता है। अब संप्रभात वर्ग कौन थे, एलिट वर्ग, जो संपन्न वर्ग था उसको हम संप्रभात वर्ग के तौर पर यूनान में जानते हैं। तो इनके संघर्ष को लेकर यहाँ पे क्वेश्चन बनता है। टोटल तीन टॉपिक आते हैं। सबसे पहले आरंभिक सभ्यता किस प्रकार की रही, दूसरा दास प्रथा किस प्रकार का है, और संप्रभात और किसानों का संघर्ष को लेकर यहाँ पे प्राचीन यूनान के अंदर में क्वेश्चन बनता है। अगर मैं रोमन साम्राज्य की बात करूँ, रोमन साम्राज्य के अंदर में जो हमें टॉपिक्स पढ़ने हैं, सबसे पहले तो आता है रोमन साम्राज्य का विस्तार, ठीक है, कि विस्तार किस प्रकार से किया गया रोमन का। और दूसरा यहाँ पे टॉपिक बनता है रोमन साम्राज्य के अंदर में दास प्रथा। अगर रोमन साम्राज्य के विस्तार को देखोगे तो रोमन साम्राज्य के विस्तार को टोटल दो स्टेप्स में हम पढ़ते हैं, दो चरण में पढ़ते हैं। पहला चरण जो आपका आएगा 500 से लेकर 280 ईसा पूर्व के बीच में चलता है, जहां पे इतावली प्रायद्वीप क्षेत्र में, इतावली जो प्रायद्वीप क्षेत्र था वहां पर विस्तार होता है। इता प्रायद्वीप क्या होता है, जो तीनों ओर से समुद्र से घिरा होता है, हम प्रायद्वीप कहते हैं, ठीक है। तो पहले पहले चरण के अंदर में जो रोमन का विस्तार होता है वो 500 से लेकर 280 ईसा पूर्व के अंदर में इतालवी प्रायद्वीपीय क्षेत्र के अंदर में विस्तार होता है और दूसरे चरण के अंदर में 280 से लेकर जो चलता है पूरा स्टार्ट होता है और भूमध्य सागरीय क्षेत्र के अंदर में विस्तार किया जाता है। उसका जो भूमध्य सागर वाला क्षेत्र था वहाँ पर उसका फैलाव होता है, विस्तार होता है। तो ये रोमन साम्राज्य का किस तरह से विस्तार हुआ वो बनता है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और दास प्रथा रोमन साम्राज्य के अंदर में किस प्रकार की थी वो बनता है क्वेश्चन। तो ये वाला पूरा यूनिट है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट यूनिट आप मान के चल सकते हो। इसमें से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस बनकर आते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, तो इसको आपको थोड़ा ध्यान से फोकस करके पढ़ना है, ठीक है। और भी अगर आपकी तरफ से मेरे लिए कोई सजेशन हो तो आप कमेंट करके दे सकते हैं, और आगे की और भी वीडियो चाहिए तो कमेंट कीजिए, अगर आपके लिए ज़रूरत होगा तो फिर मैं और वीडियो बना दूंगा, ठीक है। जो जो इंपॉर्टेंट यूनिट्स हैं ऑलमोस्ट मैं ट्राई करूँगा कि सभी यूनिट का बता दूँ। इन वीडियो से आपके लिए बेनिफिट बस ये होना है कि एक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा कि अच्छा इस यूनिट के अंदर में ये टॉपिक्स हैं और ये टॉपिक मैं पढ़ लूँ तो क्लियर हो जाएगा। क्योंकि 10-10 क्वेश्चन एक एक यूनिट के अंदर में है, एक एक चैप्टर के अंदर में है, तो दसों क्वेश्चन को पढ़ने में ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करके सिर्फ मैंने 3-4 टॉपिक जो एक एक चैप्टर का बता रहा हूँ वो पढ़ लो, वो बेटर है, ठीक है। रफली भी देख लोगे तो भी आप अच्छे से लिख कर आ सकते हो Exam, ठीक है। बाकी ये दो दो वीडियो जो मैंने सजेस्ट किया था इनके बेसिस पे भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.